इस वीडियो के इतना काईस हम लोग बात करने वाले हैं कि पैन काड को कैसे सरेंडर किया जाता है देखे कई लोग के पास में दो-दो पैन काड होते हैं लेकिन आप लोग को मालूम होना चाहिए दस हजार उपे तक के पैनल्टी आप लोग के उपर लग सकती है अगर आपने अपने पैन काड को सरेंडर नहीं किया तो तो आज किस वीडियो के अंदर मैं यहीं बताने वाला हूं जिसका अधा काड लिंक है जिसका अधा काड लिंक नहीं है कैसे अपने ए ओफिसर को बेसि बताना चाहूंगा क्योंकि अब आपका pancard आदाराकाट के साथ में लिंक होता है तो पहले क्या process होता है इस वीडियो के इंदे मैंने पूरी जानकारी दे रखे थी पहले हम लोग simply क्या करते थे लोग simply जो है एक pancard correction की यहाँ पर request डाला करते थे NSDL portal के थो तो guys वहाँ पर क्या होता था वहाँ पर क्या होता था जैसे आप पूरी application fill up करते थे आपको एक 11 नमबर के उपर एक column मिलता था mention other permanent account number if any inadvertently allotted you inadvertently का मतलब होता है कि अंजाने में अगर आपको कोई pan number issue हुआ है तो उसको आप यहाँ पर mention कर सकते हो surrender के लिए लेकिन देखिए जो भी इस तरह से online यहाँ पर process होता था वो आप यहाँ पर बंद हो चुका है यहाँ पर आपके pancard surrender नहीं होते हैं और guys यह चीज़ कुछ ही लोगों के लिए आपर work करती है even मैंने यह जब वीडियो भी बनाया था तो यहाँ पर आप देख सकते comment section पूरा भरा पड़ा है इसी चीजों से कि इससार मैंने यह सारा process यहाँ पर कर लिया उसके बावजूद भी मेरा pancard जो है surrender नहीं हुआ और यहाँ पर fees कटने के बाद में भी मेरे पास में यह option आ रहा है कि please contact to your AO officer यानि NSDL का जो जवाब आ रहा है वह यह आ रहा है कि please contact to your AO officer तो guys जब मैंने practical इसके उपर चांद बीन की और 3-4 हमारे जो cases थे उनको मैंने practically जब यहाँ पर हम लोगों नहीं किया तो आप देख सकते यह official letter है income tax department हम लोग गए और वहाँ पर हम लोग ने पूरा process समझा तो यह पूरे process को ही आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ जो अगला method है वो है second method और यह practically तरीकी से बिलकुल हर जगह पर पूरे और इंडिया के अंदर काम करता है वो है send application letter to your AO officer with the attachment तो देखिए AO officer क्या होता है basically आपका assisting officer होता है अब हर pen card का अलग-अलग assisting officer होता है उसका department अलग होता है उसका award number अलग होता है अब आपको पता कैसे लगेगा तो guys इसके लिए simply आपको income tax की website के उपर जाना है यह link में मैं आपको description box में देदूँगा यहां पे आप देख सकत जो reaction के अंदर आपका award number आपको मिल जाता है प्लस आपका यहां पर address में मिल जाता है जो income tax department का address होता है आप guys आपको करना क्या है आपके पास में दो option है अगर department मालीजी आपकी location से काफी ज़दा दूर है तो आप speed post के माधियम से यह request letter और मैं आपको जो affidavit और bond बताने व इस type का ठपा लग जाता है यानि कि simply एक acknowledgement यहां पर मिल जाती है और ऐसे ही guys यह एक second letter भी दे सकते है यहां पर इस type का जो है महौन लगी विए तो ultimately यह acknowledgement होता है बाकि अगर आप speed post के माधियम से बेचेंगे तो आपका जो केवल tracking code होगा वही अपने आप में एक acknowledgement number माना होगी जिसके अंदर सारी चीजें mention होगी कि आपका कौन सा pancard है कौन सा आपको deactivate कराना है कौन सा आपको activated रखना है क्या reason वगर हो सकते थे यहां पर pancard को duplicate मलब क्यों यहां पर pancard जो है second pancard यहां पर generate हुआ और यह सारी चीजें इसके अंदर mention होती है फिर का इस second page है वह अपने idea वगरे file नहीं की कहीं पर bank या कहीं पर भी DMAT account कहीं पर आपने वह pancard यूज नहीं किया है तो यह तीन चार्च चीजे कुछ declaration होती है और इसको आपको stamp paper के उपर print करवाना पड़ता है और इनके साथ में आपको जो है आपका जो original pancard होगा जिसको आप surrender करवाना चाह प्लस copy of the pancard जो आप active रखना चाहते है और copy of the adhar card और उसके साथ में bonds और यह request letter है इन सभी को आपको AO office को simply तरीके से जमा कराना पड़ता है और जैसे यहाँ पर AO office से basically इसको submit कर लेता है तो आप वगर by physical जाएंगे तो इस tab के stamp आपको एक page के उपर लगा के वापस आपको copy provide कर देगा अगर आप speed post के तुरू बेजते हैं तो simply आपका जो tracking code होगा वही अपने आपने एक acknowledgement number माना जाएगा बात करते हैं कुछ यहाँ पर problem से कितना time यहाँ पर लग सकता है तो देखिए totally depend करेगा आपके IDO के उपर क्योंकि पूरा का पूरा यह offline process है कोई भी online process वग होती अच्छी बात है simply आप अपना जो भी आपका pencard है जिसको आप active रखना चाहते हैं उसके साथ में 1000 रुपे की fees का payment करके simply आप अपने आदार काड को pencard के साथ में link रहा सकते हैं और इसके उपर हम लोग ने एक separate video बनाया हुआ है बस ध्यान एक रखने वाली चीज यह है कि make sure कीजेगा आपका जो pencard है आपका जो आदा काड है उसके अंदर जो full name है जो पूरा date of birth है वो दोनों के अंदर यहां पर match होना चीए तब ही दोनों एक दूसरे के साथ में link हो पाएंगे नहीं पर कई सागर मैं बात करूँ अगर let's suppose अगर आपका आदा काड ओले लिंक है जिस pencard को भी आप सरन्रे करवा रहे है मालनी जी आपने एक instant pencard generate कर लिया था income tax की website से वहाँ पर by default आपका जो pencard है वो आदा काड के साथ में link हो चुका है तो आपको क्या करना पड़ेगा जब आप request letter दे रहे ए officer को उसके दर ये भी आपको mention करना पड़ेगा कि please surrender करने क के बाद में मेरे आदा काड को इस pencard के साथ में deal link कर दीजेगा ताकि मैं अपने जो original pencard है जिसको मैं active रखना चाहता हूं उसके साथ में simply यहाँ पर link कर सकूँ तब ही guys आप यहाँ पर जो उसको active रख पाएंगे और यहाँ पर आप लिंक कर पाएंगे अपने original pencard के साथ म तो guys hope you like this video please subscribe our channel और अगर guys आपको pencard से related कोई भी consultancy चाहिए service चाहिए तो इन सभी के link आपको description box में बिल जाएगी जहाँ पर बहुत ही कम course के उपर आप हमारी service अवेल कर सकते हैं thank you guys thank you very much